दोस्तों मैं हूं कुनाल और आप देख रहे हैं आपका अपना क्लास्ट्रूम ग्यान अभियां चलिए आज इस वीडियो में सीखते हैं क्लास नाइन्थ का एक्सरसाइज 1.3 का कोश्चिन नंबर 3 तो कोश्चिन नंबर 3 एक्सप्रेस फॉलिविंग इन फॉर्म पी अपॉन 6 के उपर बार तो इसका सोलुशन लेंगे लिखेंगे लेट multiplying both side by 10 पॉइंट के बाद one digit रिपीट हो रहा है यह हम इसको 10 से multiply करेंगे 10 से multiply करते क्या हो जाएगा यह इस x को अगर हम 10 से multiply करते हैं तो यह हो जाता है 10 x और इक्वल टू इसको अगर 10 से multiply करेंगा तो यह जाएगा 6.66 यह दो बार नहीं हम इसको तीन बार लिख लेंगा और डॉट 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 ऐसे कर देंगे चुकि यह बार बार रिपीट हो रहा है तो हम इसको कितने बार भी लिख सकते हैं अब इसके नीचे लिखेंगे subtracting subtracting equation 1 in equation 2 we have equation 1 को equation 2 में से minus कर देते हैं तो हमना यह लिखा 10x equal to 6.666 dot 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 और यह हमने यह लिखा x equal to 0.666 और इसके आगे भी ऐसे कर दिया अब इसको आपको minus करना है तो minus करते हैं तो 10x में से 1x minus हो जाएगा तो यह बचेगा हमार पास 9x और यह क्यो जाएगा यह 0 यह भी 0 यह भी 0 यह भी 0 तो यह आपे बच रहा है हमार पास 6 तो x equal to क्यो हो जा रहा है 6 upon 9 क्योंकि यह इदर multiply में है तो डिवाइट में हो जाएगा तो यह हो गया 6 upon 9 तो अब इसको काटेंगा 3 2 जा 6 3 3 जा 9 तो यह हमारे पास answer आगे 2 upon 3 और यह हमारा हो गया final answer पी अपॉन क्यों के फॉर्मट में यह हो गया पी और क्यू है तो मिर यह फर्स पार्ट आपने समझ लिया होगा अब तरी इसका second पार्ट देखते हैं 0.4 और 7 के ऊपर बाहर है ना तो यहां पर इसको ऐसे ले ले लेते हैं अब इसका second पार हमारे पास है 0.4 और 7 के ऊपर सिर्फ 7 यहां ध्यान देने वाली बात है कि यह 4 के ऊपर रहकरी नहीं है सिर्फ 7 के ऊपर रहकरी नहीं है इसका मतलब यह क्या होगा सिर्फ 7 बार-बार repeat होगा ठीक है तो यहां पर लिखते हैं let x equal to 0.47 के ऊपर बार या फिर और क्या हो जाएगा यह x equal to 0.47 बार-बार repeat होगा है न यह हमने 7 रिपीट कर लिया और इसको हमने मौन लिया equation first अब देखिए ध्यान देने वाली बात यहां पर यह है कि इसमें सिर्फ 7 के उपर बार था तो पहले हम इस 4 को आगे हटा लेंगे तो 4 को सिर्फ 4 को निकालने के लिए क्या करना होगा 10 से multiply करना पड़ेगा तो लिखेंगे multiplying multiplying equation first by 10 we have अगर हम equation first को 10 से multiply करते हैं तो हमारे पास हो जागा यह 10 x equal to 4.777 dot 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 और इसको हम लोग माल लेंगे equation 2 अब देखें अब भी हमारा पूरा solution नहीं हुआ इसमें हमने सिर्फ एक बार multiply किया था इसमें हमें दुबारा multiply करना पड़ेगा एक 7 को इधर लाने के लिए तो लिखेंगे again multiplying equation 2 by 10 we have अब फिर से अगर हम इसको 10 से multiply करते हैं तो 10 x 10 क्या हो जाएगा 100 x और equal to यह हो जाएगा 47.777 और यह ऐसे इसको हम लोग 3 माल लेंगे अब इस equation से में कोई मतलब नहीं इन दोने equation को क्या करेंगे आपस में minus कर लेंगे तो equation 3 में से equation 2 को minus कर देना है लेके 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 now by subtracting subtracting equation 2 in equation 3 we have equation 2 3 हमारे पास क्या equation 3 को उपर लिख लेना है यह लिखा हमने 100 x equal to 47.777 ठीक है और यह 10 x equal to equation 2 हमारे पास है 10 x यह लिखेंगा 4.777 अगर ऐसा कर लेते हैं तो यह minus करने में हमें आसानी हो जाती है क्योंकि अब यह क्या हो जा रहा है 7 के 7 7 के नीचे 7 आ जा रहा है तो यह 0 हो जाएगा तो यह आसान हो गया यह हो जाएगा 90 x equal to 43 पॉइंट के बाद 77 है तो यह पॉइंट के बाद 00 हो जाएगा तो लिखने की ज़रत नहीं है तो x equal to हमारा हो गया 43 upon 90 और यह हो गया answer तो उमीद है यह second part आपको समझने में भी आसानी हो गई होगी अब इसका third part देखते है third part के लिए थोड़ा erase कर लेते है third part देखते है third part हमारे पास क्या है 0.001 और यह पूरे का उपर बार है तो यह बिलकुल आसान होगे जैसे हमने पहला वाला बनाया तो यह ऐसे बनाएंगे लिखेंगे let x equal to 0.001 और यह ऐसे और x equal to 0.001 001 001 ऐसे हम लोग इसको बार बार लिख सकते हैं और इसको equation first मान लेंगे अब चुक्ष में पॉइंट के बाद तीन डिजिट रिपीट हो रहा है पॉइंट के बाद कितने डिजिट रिपीट हो रहा है थी डिजिट रिपीट हो रहा है तो इसके कारण से क्या हो जाएगा इसको 1,000 से मल्टिप्लाइ करेंगे मल्टिप्लाइंग मल्टिप्लाइंग इक्वेशन first by 1,000 we have पॉइंट के बाद जितने डिजिट रिपीट होंगे उतने जीरो वाले संख्या से इसको मल्टिप्लाइ कर देना अगर 1 डिजिट रिपीट हो रहा होता तो 10 से मल्टिप्लाइ कर देते है 2 डिजिट रिपीट हो रहा होता तो 100 से मल्टिप्लाइ कर देते है अगर 3 डिजिट हो रहा होता 0.001 और फिर यह 001 और इसी तरह से 001 और यह dot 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 इसको आमने 2 माल लिया अब लिखेंगे subtracting subtracting equation 1 in equation 2 we have equation 1 को equation 2 में से minus कर देना है तो यह होगया 1000 x equal to 1.001 001 और 001 dot dot और यहाँ पर हो जाएगा x equal to 0.001 001 001 ऐसे तो अब इसको जब minus करेंगे तो क्या हो जाएगा यह 1000 में से 1 minus हो जाएगा तो यह होगया 999 x equal to इधर यह 1 क्योंकि इधर यह सारे 0 बन जाने है तो x equal to हमार हो गया 1 upon 999 मतलब 999 और यह हो जा रहा है answer तो उमीद है question number 3 समझने में आपको बहुत ही आसानी भी होगी आप question number 4 को हम अगले वीडियो में देखते हैं अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो आप इसे like कीजिए अपने classmates के साथ share कीजिए और अगर अभी तक आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो इस चैनल को subscribe कीजिए मिलते है एक नए वीडियो में इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद